हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे D-SLR Film Making एपिसोड में। मैं हूं अभिषेक और मेरे साथ है मेरे साथी अमन, जो Nikon India टेक्निकल टीम से हैं। और आज हम आपको बताएंगे कैसे D-SLR कैमरा का यूज करके आप क्वालिटी वीडियोस बना सकते हैं। तो Aman, hi.
Hi.
D-SLR Film Making है क्या चीज?
देखो, D-SLR Film Making अब ग्लोबली हर जगह है और इंडिया में भी इसका बहुत तेजी से उपयोग हो रहा है और बहुत सारे प्रोडक्शन हाउसेज भी फिल्म बनाने के लिए D-SLR कैमरास को यूज करते हैं।
सही कहा।
इसकी वजह है इसकी कॉम्पैक्टनेस और इसकी कई प्रकार की लेंस वेराइटी, जिसका यूज डिफरेंट पर्सपेक्टिव को अ, पाने के लिए किया जाता है।
और D-SLRs के साथ हम बहुत सारी एक्सेसरीज भी यूज कर सकते हैं, जैसे कि स्टडी कैम, स्लाइडर, जिब, और आपको बिल्कुल उसी तरह के सिनेमैटिक व्यूज मिलते हैं।
एब्सोल्युटली।
हमारे व्यूअर्स और बहुत सारे लोग जो D-SLR से क्वालिटी वीडियोस शूट करना चाहते हैं, उन्हें बता दूं कि D-SLR को क्वालिटी वीडियो शूट करने के लिए सेट करना कोई रॉकेट साइंस नहीं है। सेटिंग्स अक्सर एक जैसी ही होती हैं जैसी आप स्टिल फोटोग्राफी के लिए सेट करते हैं। वीडियो शूट करने से पहले बस आपको कुछ सर्टन एलिमेंट्स का ध्यान रखना होता है। तो अमन, चलिए हम अपने व्यूअर्स को बताते हैं कि रोलिंग स्टार्ट करने से पहले कैमरे में क्या सेट करते हैं।
ओके,
राइट नाउ मैंने यहां पर 1080 का फ्रेम रेट चुना है, जो कि 24 फ्रेम्स पर सेकंड का फुल एचडी आउटपुट है।
राइट,
अभी मैं जितने फ्रेम्स पर सेकंड पर शूट कर रहा हूं, उसी से मैं शटर स्पीड डिसाइड करूंगा। जब आप वीडियो शूट कर रहे हो तो कैमरे पर कंट्रोल होना बहुत जरूरी है।
या
मैं प्रेफर करता हूं मैनुअल मोड। आप अपने वीडियो को पी मोड पर या एस मोड पर या फिर अपर्चर प्रायोरिटी ऑटो मोड पर भी शूट कर सकते हैं, लेकिन मैं मैनुअल मोड प्रेफर करता हूं, इसलिए मैं शटर स्पीड सेट कर लेता हूं। अगर आप 24 फ्रेम्स पर सेकंड पर शूट कर रहे हैं तो आपकी shutter speed ideally one by forty eight second होगी, जो कि आपके एफपीएस से दोगुना है।
48 FPS
अगर आप 30 फ्रेम्स पर शूट कर रहे हैं तो आपकी shutter speed one by sixtieth होगी।
one by sixty,
यह बस आपके वीडियोस के किसी भी तरह के मूवमेंट या रोलिंग शटर को अवॉइड करने के लिए है। तो अभी मैं 24 एफपीएस पर शूट कर रहा हूं। मैं अपनी शटर स्पीड को one by forty eight of a second पर सेट करूंगा, लेकिन D-SLR में one by forty eight of a second की शटर स्पीड नहीं होती, तो इसलिए मैं इसे थोड़ा क्लोजर वन बाय फिफ्टी पर रखूंगा।
one by
अब वीडियोस की डेप्थ ऑफ फील्ड पर आते हैं। दूसरी चीज जो आपको सेट करने की जरूरत है, आपको अपने वीडियो में किस तरह का डेप्थ ऑफ फील्ड चाहिए। स्टिल फोटोग्राफी की तरह अगर आपको शैलो डेप्थ ऑफ फील्ड चाहिए तो आपको वाइडर अपर्चर्स पर जाना है, जैसे कि 2.8।
wide aperture,
दूसरा पैरामीटर जो आपको अपने कैमरे में चेक करने की जरूरत है इससे पहले कि आप वीडियो रिकॉर्ड करना शुरू करें, वो है पिक्चर कंट्रोल। अब आप सही ऑर्डर में पिक्चर कंट्रोल सेट कीजिए ताकि आपके वीडियोस में कलर्स ठीक दिखाई दें।
right,
स्टिल फोटोग्राफी के लिए पिक्चर कंट्रोल सेटिंग में standard, neutral, vivid, monochrome, portrait, landscape होता है।
ऐसे ही D750 और D810 cameras में अब हमारे पास फ्लैट पिक्चर कंट्रोल है, जो कि एक नया पिक्चर कंट्रोल है और खासतौर से वीडियोस को शूट करने के लिए डिजाइन किया गया है। अब ये करता क्या है कि ये एक्चुअली आपके पूरे वीडियो को फ्लैट कर देता है, कलर्स को सबड्यूट करते हुए शेडो एरियाज की सारी डिटेल्स को अच्छे से दिखाता है।
Right.
तो एडिटर को वीडियो में कलर ग्रेडिंग करते हुए पोस्ट प्रोसेसिंग करने में काफी लिबर्टी मिल जाती है, इसीलिए ये एक इंपॉर्टेंट फीचर है जिसका नाम है फ्लैट।
फ्लैट.
अब अगर आपके कैमरे में फ्लैट पिक्चर कंट्रोल नहीं है तो फिक्र की कोई बात नहीं है, आपको बस न्यूट्रल पर जाना है और सेट करना है। यह भी फ्लैट जैसा ही होता है, लेकिन इसके अलावा यह भी याद रखिए कि पिक्चर कंट्रोल में आगे बढ़ने पर आपके पास बहुत सारे पैरामीटर्स जैसे कि शार्पनेस, क्लैरिटी, क्लैरिटी एक नया फीचर है जो D750 और D810 cameras में इंट्रोड्यूस किया गया है।
New या D eight ten
यहाँ पर ब्राइटनेस, सैचुरेशन और ह्यू जैसे पैरामीटर भी हैं। वीडियो को शूट करने के लिए बहुत जरूरी है आप शार्पनेस को मिनिमम पर रखिए ताकि पोस्ट प्रोसेसिंग में आप थोड़े बहुत शार्पनेस ऐड कर पाएं अगर जरूरत हो, क्योंकि अगर आप शार्पनेस लेवल को हायर साइड पर रख देते हैं तो आपके वीडियोस में बहुत सारी एजेस दिखाई देंगी और क्वालिटी को देखें तो ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा।
मिनिमम। सही कहा आपने।
तो अपने शार्पनेस को जितना हो सके उतना लो रखिए। दूसरा, अपने कंट्रास्ट को जितना हो सके उतना लो रखिए। कंट्रास्ट लो रखने से शेडो एरियाज में काफी सारी डिटेल्स दिखाई देंगी और फिर आप पोस्ट प्रोसेसिंग में कंट्रास्ट को बढ़ा सकते हैं। आप इसमें और भी कलर ऐड कर सकते हैं और अपने वीडियोस में एक अलग फील दे सकते हैं। तो इन दोनों चीजों को ध्यान में रखते हुए बाकी के पैरामीटर्स में कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, उसे उसी तरह का रखें जैसे DSLR में बाय डिफॉल्ट दिया हुआ है, तो आपको उनको चेंज करने की जरूरत नहीं है। तो ये था पिक्चर कंट्रोल के बारे में। तो अमन, एक दूसरा चैलेंज है जो लोगों ने बहुत फेस किया है, वो है वीडियोस को रिकॉर्ड करते हुए फोकस कैसे करें।
राइट
DSLR में फोकस करना नॉर्मल कैमकॉर्डर और वीडियो कैमरा से अलग होता है।
राइट।
इसको कैसे करना है, क्या तुम हमारे व्यूअर्स को एक्सप्लेन करना चाहोगे?
क्यों नहीं? स्टिल सब्जेक्ट को शूट करने के लिए हमारे पास तीन फोकसिंग मोड्स हैं, जो कि एएफएस है, एएफसी और एएफए। लेकिन जब हम वीडियोस बनाते हैं तब हमारे पास दो फोकसिंग मोड्स होते हैं, एएफएस और AFF. AFF full time auto focus के लिए होता है।
AFS focusing mode widely still subject के लिए यूज किया जाता है, जैसे कि अगर आप किसी पर्टिकुलर सीन को शूट कर रहे हैं जहां सब्जेक्ट हिल रहा है और आपके कैमरे का पोजीशन भी बहुत स्टैटिक है और आप कैमरे को ज्यादा नहीं हिला रहे हैं, तो AFS use कीजिए। इसी के साथ अगर आप कुछ मोशन शूट कर रहे हो, जैसे कोई सब्जेक्ट आपकी तरफ आ रहा है या आपसे दूर जा रहा है डायगनली, तो आप AFF use कर सकते हैं और आपका कैमरा एक्चुअली सब्जेक्ट पर फोकस करेगा।
तो दूसरी चीज जिसके बारे में हम बात करेंगे वो है नॉर्मल। नॉर्मल मोड को आप तब यूज करेंगे जब आप 50 या 35 mm की फोकल लेंथ पर शूट कर रहे हो।
50 या 35, बिल्कुल सही कहा आपने। हाँ,
अगला है सब्जेक्ट ट्रैकिंग। तो जब आप सब्जेक्ट को मूव करते हुए शूट करना चाहते हो तो आपको अपना फोकस सब्जेक्ट पर लॉक करना होगा, फिर आप उसे ट्रैक कर सकते हैं।
तो ये बहुत ही हेल्पफुल है जब आप वाइल्ड लाइफ सिनेरियो में होते हैं।
आप जब कुछ जानवरों को शूट कर रहे होते हैं या इधर उधर घूम रहे होते हैं या कुछ भी जो हिल रहा हो, आप एक्चुअली सब्जेक्ट को ट्रैक कर सकते हैं। आपका कैमरा ऑटोमेटिकली सब्जेक्ट को ट्रैक करता है और उस पर अपना फोकस लॉक्ड रखता है।
राइट और सबसे आखिर में है आपका फेस डिटेक्शन, जहाँ आप कैमरे से फेस को डिटेक्ट करते हैं और शूट करते हैं।
हाँ, इस फीचर में आपका कैमरा ऑटोमेटिकली फेस को डिटेक्ट करता है और उस पर अपना फोकस लॉक्ड रखता है।
राइट
राइट तो ये थे फोकस एरिया मोड जिसका आपको खास तौर से वीडियो शूट करते वक्त ध्यान रखना है और ये डिपेंड करता है कि आप किस तरह के सीन शूट कर रहे हैं। दूसरी चीज आपको व्हाइट बैलेंस को भी चेक करना है, जैसा कि आप स्टिल फोटोग्राफी में करते हैं उसी तरह आपको वीडियो में भी व्हाइट बैलेंस को सेट करना है जिससे कि आपको प्रॉपर कलर मिले। अगर आप धूप में शूट कर रहे हैं तो आपको व्हाइट बैलेंस डायरेक्ट सनलाइट के लिए सेट करना है और अगर आप क्लाउडी वेदर में शूट कर रहे हैं तो आपको व्हाइट बैलेंस ऑप्शन में जाकर वहां से क्लाउडी व्हाइट बैलेंस को चुनना है जो कि कैमरे में अवेलेबल है।
क्लाउडी या
इससे आपको कलर्स अच्छे मिलेंगे। तो अमन, और क्या?
वेल अभिषेक, हमने बहुत सारी टिप्स और टेक्निक्स बता दी हैं। अब चलो लोकेशन की तरफ बढ़ते हैं और कुछ वीडियोस शूट करते हैं। हाय एवरीवन, आपका स्वागत है केरल की इस खूबसूरत लोकेशन पर। आज हम यहाँ कुछ जबरदस्त वीडियोस शूट करने वाले हैं। स्टूडियो में हमने D S L R film making के बारे में बातचीत की थी, जो कि बिगनर्स पर ज्यादा फोकस थी।
हाँ अमन, हमने आपको स्टूडियो में टिप्स और टेक्निक्स बताई थी जो कि कैमरा की सेटिंग्स के बारे में थी और ये उनके लिए ज्यादा फोकस्ड थी जिन्होंने अभी अभी नया नया D S L R कैमरा खरीदा है और जो जानना चाहते हैं कि कैसे अलग अलग सिचुएशंस में वीडियो को रिकॉर्ड किया जा सकता है।
राइट
लेकिन अब हम बात करेंगे कि कैसे D S L R को यूज करते हुए प्रोफेशनल क्वालिटी की फिल्म्स शूट की जा सकती हैं। अभी हम डी एट टेन यूज कर रहे हैं। हम दोनों ही डी एट टेन कैमरास पर 24-70 mm लेंस यूज कर रहे हैं और ये जाहिर सी बात है कि हम हर सीन और लाइटिंग कंडीशन के हिसाब से लेंस बदलते रहेंगे, लेकिन आप जानते हैं कि प्रोफेशनल फिल्म्स के लिए बहुत ज़रूरी है कि सही फिल्म इक्विपमेंट का चुनाव किया जाए और इस तरह के कैमरा सिस्टम को चुनने से आपको हमेशा हाई क्वालिटी वीडियो फुटेजेस मिलेंगी और एक ज़बरदस्त फिल्म या वीडियोग्राफी एक्सपीरियंस मिलेगा। और इसके लिए स्टर्डी ट्राइपॉड का होना बहुत ज़रूरी है। ऑफ कोर्स आप बहुत सारी चीज़ें यूज़ कर सकते हैं जब फुटेजेस शूट कर रहे हों। इसमें स्लाइडर है, स्टडी कैम है, मैट बॉक्सेस हैं, लेकिन आज हम आपको बताएंगे कि कैसे आप एक कैमरे में अलग अलग लेंसेज यूज कर सकते हैं, ट्राइपॉड यूज कर सकते हैं और कैसे हाई क्वालिटी वीडियो शूट कर सकते हैं।
मैं यहाँ पर हूँ और अमन किसी और लोकेशन पर शूट कर रहा है, लेकिन मुझे कुछ और दिलचस्प चीज़ मिली है बिल्कुल मेरे सामने। यहाँ एक बोतल पड़ी हुई है फोरग्राउंड पर और इसके पीछे बहुत ही खूबसूरत सी स्केप आ रहा है। जब फिल्मिंग और कंपोजिशन की बात आती है तो ये करीब करीब फोटोग्राफी जैसा ही होता है। कुछ भी मुश्किल नहीं है, आपको बस कॉम्पोजिशन में रूल्स का ध्यान रखना होता है कि आप फोटोग्राफी में क्या इंप्लीमेंट कर रहे हो, वही सेम रूल्स आपकी फ़िल्म के लिए भी होते हैं। तो मैं एक खूबसूरत फ्रेम बनाने की कोशिश कर रहा हूँ और देखता हूँ ये कैसा लगता है। एक और टिप, जब आप प्रोफ़ेशनल क्वालिटी की फ़िल्म शूट कर रहे हो तो हमेशा मैनुअल मोड पर ही शूट करें। आपका एक्सपोजर मैनुअल मोड पर होना चाहिए, चाहे फिर आप फोकस लॉक पर ही क्यों ना हो। अपने लेंस को मैनुअल मोड पर रखें, इससे कैमरे का फोकस जल्दी शिफ्ट नहीं होता। और अभी मैं बहुत सिलेक्टिव हो गया हूँ बोतल को फोकस करते हुए। देखते हैं दूसरी कैमरा सेटिंग्स में ये कैसा दिखाई देता है।
ऑल राइट तो मैंने बस अभी अपना 2470 लेंस 85 1.4 से चेंज किया है। रीज़न ये है कि जब मैं 2470 यूज़ कर रहा था तो मुझे वाइडर फ्रेम मिल रहा था, वो भी 70 mm पर। तो अब 85 के साथ मुझे ज़्यादा बेहतर और अच्छे क्लोजर शॉट्स मिल रहे हैं और साथ ही बैकग्राउंड को भी मैं निगेट कर पा रहा हूँ। लॉन्गर फोकल लेंथ इसमें मेरी मदद कर रहा है।
तो अमन, तुमने कैसी फुटेजेस ली हैं?
हाँ मुझे कुछ बेहतरीन क्लिप्स मिली हैं।
तो चलो हम स्टूडियो वापस चलते हैं, सारी फुटेज रिव्यू करते हैं और हमारे व्यूअर्स को भी ये फुटेज दिखाते हैं। हम बहुत सारी टिप्स और टेक्निक्स शेयर करेंगे कि हमने ये फुटेज कैसे ली और हमारे कैमरा की सेटिंग्स क्या थी। तो स्टूडियो वापस चलते हैं, चलें स्टूडियो?
या, चलो।
ओके।
ओके, तो अब हम वापस स्टूडियो में आ गए हैं। अमन, तुमने कैसी फुटेजेस ली हैं?
हाँ मैंने बहुत अच्छे क्लिप्स लिए हैं।
ओके, मैंने भी कुछ बढ़िया क्लिप शूट किए हैं निकॉन डी एट टेन से और डी सेवन फिफ्टी यूज़ करके। आ, चलो सारी फुटेजेस देखते हैं कि हमने क्या शूट किया और कुछ टिप्स अपने व्यूअर्स के साथ शेयर करते हैं अपनी शूट की हुई फुटेजेस को देखते हुए।
एब्सोल्युटली।
तो पहले इस फुटेज की बात करते हैं। फ्रेम सेम है, जैसा कि आप देख रहे हैं एक ही फ्रेम है। मुझे ग्रेटर डेप्थ ऑफ फील्ड मिला है और दूसरे फ्रेम में मैंने शैलो डेप्थ ऑफ फील्ड को शूट किया है। मैंने वही सेम बातें याद रखी हैं जो shallow depth of field photography के लिए यूज किया जाता है। मैंने वाइडर अपर्चर 2.8 रखा है और ग्रेटर डेप्थ ऑफ फील्ड के लिए मैंने f8 और f11 aperture चुना है। इस क्लिप को देखकर आपको पता चल जाएगा कि कैसे आप वीडियो रिकॉर्डिंग के दौरान वीडियो के अपर्चर के साथ साथ उसका पर्सपेक्टिव भी चेंज कर सकते हैं।
तो जो अगली क्लिप आप देख रहे हो वो वही सेम सब्जेक्ट है, लेकिन वेरियस वाइट बैलेंसेस पर शूट हुआ है। वेरियस वाइट बैलेंस पर शूट करने से आपके पिक्चर्स को डिफरेंट फील और अच्छा लुक मिलता है।
एग्जैक्टली, तो जैसा कि मैं देख सकता हूं कि एक ही सीन है पर पूरी तरह से डिफरेंट है और हर तरह के वाइट बैलेंसेस को इस वीडियो में यूज किया गया है।
हाँ बिल्कुल।
और कुछ ऐड करने की बात करूं तो आप क्लाउडी सेटिंग्स को डे लाइट के लिए यूज कर सकते हैं अपने वीडियोस में एक डिफरेंट और क्रिएटिव लुक देने के लिए।
राइट राइट
तो क्लाउडी वाइट बैलेंस का यूज ब्राइट सनलाइट में आपके वीडियोस को वार्म लुक देने के लिए भी किया जा सकता है। उसी तरह से आप वेरियस वाइट बैलेंसेस का यूज करके अपने वीडियो का पूरा लुक और फील बदल सकते हैं।
सही कहा।
अब ये फुटेज बहुत ही लो लाइटिंग कंडीशन में निकॉन D750 से शूट किया गया था। अब निकॉन कैमरे सच में बहुत ही केपेबल हैं इस तरह की लाइटिंग कंडीशंस में शूट करने के लिए। यह वीडियो 6400 ISO पर शूट किया गया है।
ओह वाओ
इस वीडियो में आपको किसी तरह का नॉइज या ग्रेन्स नहीं मिलेंगे।
एब्सोल्युटली
इसी तरह आप कुछ खूबसूरत बोके भी क्रिएट कर सकते हैं 85 mm 1.4, 50 mm 1.8 या 50 mm 1.4 को यूज करके। इस तरह के प्राइम लेंसेज बहुत ही यूजफुल होते हैं। इनसे आप अपने शॉट्स में सिनेमैटिक बोके क्रिएट कर सकते हैं, जो कि बहुत अच्छा है।
राइट
खासतौर से लो लाइटिंग कंडीशन में। तो अब आपको ज्यादा फिक्र करने की जरूरत नहीं है कि आपका कैमरा इस तरह की लो लाइटिंग कंडीशंस में शूट कर पाएगा या नहीं। आपको बस कैमरा लेना है और वीडियोस को रिकॉर्ड करना है। आप I S O 1600, 3200 या 6400 भी रख सकते हैं।
2014 में निकॉन ने पाँच नए कैमराज इंट्रोड्यूस किए हैं। इन कैमराज की खासियत यह है कि ये फुल एच डी मूवीज़ 60p पर शूट करता है। अब 60p पर मूवीज़ शूट करने से मूवीज़ को स्लो डाउन करना बहुत आसान होता है। उनको स्लो करने से पूरे वीडियो में एक क्रिएटिव फील आता है।
तो आप बहुत अच्छे स्लो मोशन वीडियोस बना सकते हैं और उनमें बहुत सिनेमैटिक फील होता है।
डेफिनेटली।
तो अब ये वाला वीडियो देखते हैं जो केरला में शूट हुआ था। यहाँ ये परफॉर्मर्स मार्शल आर्ट जैसा कुछ कर रहे हैं और हमने वीडियो को बहुत ही स्लो डाउन किया है जिससे कि पूरी फिल्म में सिनेमैटिक फील आ रहा है।
आप देख सकते हैं।
राइट
तो जब हम वहाँ थे तो हमने बहुत सारी वीडियो फुटेजेस शूट की थी।
राइट।
बहुत मुश्किल है उन सबको यहाँ दिखाना। तो ऐसा करते हैं, हम अपने व्यूअर्स को वीडियोस के कुछ स्टनिंग कंपाइलेशन के साथ छोड़ेंगे, जिससे उन्हें एक अंदाजा हो जाए कि निकॉन DSLR कितने केपेबल हैं। लेकिन अभी मैं अपने दर्शकों को यह बताना चाहूँगा कि आप जो भी ट्यूटोरियल सीरीज इस वक्त देख रहे हैं वो सभी निकॉन DSLRs पर ही शूट हुए हैं। तो आप इस छोटे से वीडियो कंपाइलेशन को देखिए और उसका मजा लीजिए। हम जल्दी ही वापस आएंगे, तब तक के लिए अपने निकॉन बडीज अभिषेक और अमन को दीजिए इजाजत।